nagpur जिले के घरफोड़ियों में लिप्त कामठी के चार शातिर युवकों को nagpur ग्रामीण की अपराध शाखा की टीम ने पकड़ लिया। यह कार्रवाई अपराध शाखा की टीम ने शुक्रवार को की। कामठी निवासी 18 वर्षीय तरुण उर्फ तूफान अरुण शुक्ला को मौदा में पेट्रोलिंग कर रहे स्थानिक अपराध शाखा की टीम ने शुक्रवार को संदेह के आधार पर पकड़ा। उससे पूछताछ करने पर वो चोरी के मामले में लिप्त होने का पता पुलिस को चला। कड़ाई से पूछताछ करने पर उसके साथी कामठी निवासी 24 वर्षीय विक्रांत उर्फ गोलू विजय मेश्राम, 22 वर्षीय विकी उर्फ ईडो राजू बोरकर, 21 वर्षीय मोहम्मद मोइन फकरे इनके साथ मिलकर nagpur ग्रामीण जिले के मौदा, कलमेश्वर, कन्हान, पारशिवनी, आरोली पुलिस स्टेशन के इलाकों में घरफोड़ियां की। इस आधार पर पुलिस ने आरोपी विक्रांत विक्की और मोहम्मद मोइन को भी कामठी से पकड़ लिया। चारों को क्रॉस चेक करने के बाद मौदा थाने के गुमथला, अरोली थाने के नीमखेड़ा और कलमेश्वर थाने के काटोल जाने वाले मार्ग से लगे दुकानों में और पारशिवनी के कुंभार मोहल्ला तथा कन्हान के दुकानों में सेन लगाने का खुलासा हुआ। पुलिस ने आरोपियों के पास से 25 ग्राम सोना, मोबाइल फोन, एक सौ बयानवे ग्राम चांदी, दो एलसीडी टीवी ऐसे कुल एक लाख तिरासी हजार पाँच सौ चौवालीस रुपए का माल जब्त किया। इस कार्रवाई से पुलिस ने छह चोरी की घटनाओं का पर्दाफाश किया। पुलिस अधीक्षक राकेश ओला, अपर पुलिस अधीक्षक राहुल माकनकर, इनके मार्गदर्शन में पुलिस निरीक्षक अनिल जितावार, इनके आदेश से API Jitendra Vairagade, PSI Sachin Mate, Narendra Gaurkhede, ASI Lakshmi Prasad Dubey, head constable Vinod Kale, Nana Raut, सिपाही शैलेश यादव, अरविंद भगत, सत्यशील कोठारे, वीरेंद्र नरड़, प्रणय बनाफर, विपिन गायधने, महेश बिस्ने, अजीज दुधकनोज, साहेबराव बहाले इन्होंने की। INBCN NEWS के लिए अरुण महाजन की रिपोर्ट।